जय जगर्नात, हेलो बच्छा पाटी, वेल्कम ब्याक टो माई यूटूब चैनल स्र्ड फिजिक्स, इन दिस वीडियो, आइम गोईं टो डिस्कस अबाट ए प्रिबिएस यह जे इमेल कोस्चिन, ओके, चलिए देखते हैं यह जे इमेल कोस्चिन को हम केसे आसानी से साल कर सक यह जे इमेल जो कोस्चिन है, ओ वानडा मिसल मोसं से आया है, तो कोस्चिन इज, इन थ्री डाइमेंचनल सिस्टम, दो पोजिशन कोडिनेर्स अफे पार्टिकिल आर गिबन बिलो, एकस इकवाल टो एक आस ओमेगा टी, वाई इकवाल टो एसान ओमेगा टी, जे इकवाल ए ओमेगा टी, तो चलिए देखते हैं, यह कोस्चिन को केसे आसानी से सब कर सकते हैं, तो थ्री डाइमेंचनल कोडिनेर्स सिस्टम में कोडिनेर्स दे दिया है, एकस का वेलू दिया है, एकस ओमेगा टी, वाई का वेलू, एसाइन ओमेगा टी, जेड का वेलू, एकवाल तो इसके लिए आपको position vector find करना पड़ेगा यह जो r है इसको क्या बहते है position vector और भी क्या है velocity vector r find करना पड़ेगा तो r क्या है r equal to x i क्या plus y j क्या plus z ठीक है तो x का value substitute करो a cos omega t i क्या plus y का value a sin omega t j क्या कि z का value a omega t k क्या तो position vector सा हम कैसे velocity vector निकालेंगे तो d equal to dr by dt dr by dt तो इसका derivative करेंगे with respect to p a constant उसको रहने देते है cos omega t का derivative minus sin omega t फिर omega t का derivative कितना है omega i cap को i cap ठीक है plus a constant a sin omega t का derivative कितना है cos omega t and omega t का derivative कितना है omega j क्या अपको चेक है plus a constant omega t का derivative कितना है omega k क्या तो यह velocity vector मिल गया है तो इसका magnitude निकालते हैं क्योंकि option में सब magnitude महीं दिया है वेक्टर तो नहीं option में तो हमको magnitude निकाला पड़ेगा तो magnitude कैसे निकालेगी minus a sin omega t का square plus a cos omega t का square plus a omega का square whole root over क्योंकि कोई वेक्टर का magnitude से निकालेगी वेक्टना मजाएगा a square sin square omega t यह कितना हो जागा a square cos square omega t यह कितना हो जागा a square omega square सरी यहां एक omega है मैं यहां छोड़ते हैं ये स्कुयर स्कुषूर ओमेगा स्कुषूयर। यह होतेखा है। ये भी कितना हो जाएगा। तो wasnब कामेगा स्कूषूर लेगे। मैं सांगे स्कुषूर यह." 1 a square omega square ये दोनों से कितना मिल गया a square omega square plus a square omega square कितना हो गया under root 2 a square omega square कितना मन जाए गया root 2 a omega root 2 a omega so option a is a correct answer I hope कि आप लोग को अच्छे से समझ में आ गया होगा ये उसे थैंक्यू जाय जागनान फिर से नेक्स्ट वीडियो में मिलता है